नमस्कार दोस्तों, आज हम पाठ पाँच, sathi Hath Bdana करेंगे, जो कि साहिर लुधियानवी द्वारा रचित है। प्रस्तुत गीत लुधियानवी जी ने नया दौर फिल्म के लिए लिखा था। इस गीत में परिश्रम के मतलब को दर्शाया गया है। यदि सब लोग मिलजुल कर मेहनत करें तो रेगिस्तान में भी हरियाली लाई जा सकती है। sathi Hath Bdana, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। sathi Hath Bdana, हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। फौलादी हैं सीने अपने, फौलादी हैं बाहें, हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें। sathi Hath Bdana। प्रसंग, प्रस्तुत पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग एक में sathi Hath Bdana नामक कविता से लिया गया है। इसके रचयिता सुप्रसिद्ध गीतकार साहिर लुधियानवी हैं। कवि का कहना है कि मेहनत करने वाले लोगों के सामने कठिन मुश्किलें भी नहीं टिकती हैं। व्याख्या, कवि सभी लोगों से एक साथ मिलकर काम करने का आह्वान करता है कि हे साथी, अपने हाथों का सहारा दूसरों को भी देना। कोई अकेला व्यक्ति काम करते हुए थक जाता है तो उसके बोझ को बांटकर काम कर लेना चाहिए, जिससे वह भी साथ चल सके। हे साथी, तुम लोगों की मदद करना। परिश्रम करने वालों ने, लोगों ने जब भी एक साथ, जब भी किसी मुश्किल से मुश्किल काम को करने का निश्चय किया, उनको सागर ने रास्ता दिया और पर्वत भी झुक गया, अर्थात सामने मुश्किलें नहीं टिक सकी। हमारे सीने और बाजुएं फौलाद की तरह मजबूत हैं। हमारी भुजाओं में काम करने की शक्ति है, जिनसे हम कठिन से कठिन काम भी कर लेंगे और मुश्किलों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। मेहनत अपने लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों की खातिर की, आज अपनी खातिर करना। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। sathi Hath Bdana। प्रसंग, इन पंक्तियों में बताया गया है कि मनुष्य को परिश्रम से नहीं डरना चाहिए, परिश्रम से ही सभी मुसीबतों पर विजय पाई जा सकती है। व्याख्या, कवि अपने परिश्रमी साथियों से कहता है कि मेहनत तो हमारी किस्मत की रेखा है, फिर मेहनत करने से हम क्यों डरें। कल तक हमने अपने ज़मींदार मालिकों के लिए की, आज हमें अपने आज़ाद देश के लिए मेहनत करनी है।
हे साथियों, हमारा सबका दुख एक समान है और सुख भी एक जैसा ही है। अपनी मंजिल तो सच्चाई की मंजिल है और अपना रास्ता भी नेक अर्थात भला है। हे साथी, तुम एक दूसरे की मदद करना। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो ज़रा बन जाता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। sathi Hath Bdana। प्रसंग, एकता की शक्ति का वर्णन करते हुए कवि का कहना है कि एक साथ मिलकर काम करने से मनुष्य अपनी किस्मत को अपने वश में कर सकता है। व्याख्या, कवि कहता है कि जिस प्रकार पानी की एक एक बूंद से नदी बन जाती है, रेत का एक एक बारीक कण मिलकर रेगिस्तान बना देता है, एक एक महीन छोटा सा राई का दाना मिलकर बहुत बड़ा पहाड़ बना देता है, उसी प्रकार इंसान मिलजुल कर कार्य करे तो अपनी किस्मत अपने बस में कर सकता है, अर्थात असंभव कार्य को भी संभव बना सकता है। हे साथी, तुम एक दूसरे को सहारा जरूर देना। शब्दार्थ, किस्मत, तकदीर, कतरा, बूंद, दरिया, नदी, जरा, रेत का कण, सेहरा, रेगिस्तान, राई, सरसों का दाना, इंसा, आदमी, लेख, भाग्य, गैर, पराए, सच, सत्य, नेक, अच्छा, मंजिल, लक्ष्य, खातिर, के लिए, राहें, रास्ते, बोझ, भार या वजन, पर्वत, पर्वत अर्थात पहाड़, शीश अर्थात सिर, फौलादी, लोहे के समान मजबूत। प्रश्न अभ्यास, गीत के बारे में। प्रश्न एक, इस गीत की किन पंक्तियों को तुम अपने आसपास की जिंदगी में घटते हुए देख सकते हो? उत्तर, गीत की निम्न पंक्तियों को हम अपने आसपास की जिंदगी में घटते हुए देख सकते हैं। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो जरा बन जाता है सेहरा। प्रश्न दो, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया, साहिर ने ऐसा क्यों कहा है? लिखो। उत्तर, साहिर ने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि एक साथ कार्य करने से बड़ी से बड़ी बाधाओं से भी रास्ता निकल आता है, अर्थात कार्य आसान हो जाता है। साहसी व्यक्ति सभी बाधाओं पर आसानी से विजय पा लेता है। प्रश्न तीन, गीत में सीने और बाह को फौलादी क्यों कहा गया है? उत्तर, फौलाद एक मज़बूत धातु होती है। परिश्रमी व्यक्ति के सीने एवं बाजुओं में शक्ति भरी होती है, इसलिए कवि ने सीने और बाह को फौलादी कहा है। प्रश्न चार, यह गीत किसको संबोधित है? उत्तर, यह गीत परिश्रम करने वाले मनुष्य को संबोधित है। गीत से आगे प्रश्न एक, अपने आसपास तुम किसे साथी मानते हो और क्यों? इससे मिलते जुलते दस शब्द अपने शब्द भंडार में जोड़ें। उत्तर, हम अपने साथ पढ़ने वाले छात्रों, अपने मित्रों, पशु पक्षियों व जानवरों को साथी मानते हैं क्योंकि ये सब हमें काम करने के लिए प्रेरित करते हैं। साथी शब्द से मिलते जुलते अन्य शब्द हैं मित्र, सहचर, सहपाठी, दोस्त, सखा, सखी, सहेली, हिमायती, सहायक। प्रश्न दो, अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक। कक्षा, मोहल्ले और गाँव के किस किस तरह के साथियों के बीच तुम इस वाक्य की सच्चाई को महसूस कर पाते हो और कैसे? उत्तर, जब किसी परिवार पर विपत्तियाँ विपत्तियों का पहाड़ टूटता है तो गाँव के सभी लोग उसकी सहायता करते हैं। जब गाँव में आग लगती है या कोई अन्य आपदा आती है तो सभी मिलकर उसका मुकाबला करते हैं। प्रश्न तीन, इस गीत को तुम किस माहौल में गुनगुना सकते हो? उत्तर, इस गीत को हम सब सामूहिक कार्य कर रहे हों तब गुनगुना सकते हैं। यह गीत सामूहिक रूप से कार्य करने की प्रेरणा देता है, अतः इसे गाने से इसे गाने का कारण ऐसे ही मौके पर गुनगुनाया जा सकता है। प्रश्न चार, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। तुम अपने घर में इस बात का ध्यान कैसे रख सकते हो? पापा के काम और माँ के काम क्या क्या हैं? क्या वे एक दूसरे के कामों में हाथ बटाते हैं? उत्तर, जब माताजी या पिताजी घर का अन्य सदस्य कोई कार्य करता है तो हम उसकी सहायता करते हैं। हम पापा के जूतों पर पॉलिश करते हैं, वे कभी कभी उनके कपड़े इस्त्री कर देते हैं। माता के साथ मिलकर सब्ज़ी काटने, घर की सफ़ाई करने, बाज़ार से कोई सामान लाने में मदद करते हैं। हाँ, वे भी एक दूसरे का हाथ बटाते हैं।
प्रश्न पाँच, यदि तुमने नया दौर फ़िल्म देखी है तो बताओ कि यह गीत फ़िल्म में कहानी के किस मोड़ पर आता है। फ़िल्म देखो और बताओ। उत्तर, यह गीत नया दौर में तब आता है जब गाँव में बस चलाई जाती है। बस के चलने से अनेक लोगों की रोजी रोटी पर फर्क पड़ सकता था। बस के साथ घोड़े, टांगे की दौड़ होनी होती है। लोग मिलजुल कर एक सड़क का निर्माण करते हैं। आखिर में घोड़े तांगे की विजय होती है।